स्वागत है, मैं Sunil Pandey all college information channel में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि हम आप सभी लोगों को बताते हैं कि वीर कुंवर सिंह यूनिवर्सिटी ने SPOT ADMISSION का डेट निकाल जारी कर दिया है और ये SPOT ADMISSION कैसे होगी और इसकी क्या प्रोसेस है और कौन से स्टूडेंट अभी करा सकते हैं और इसका कब तक लास्ट डेट है, सभी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगा। और हम आपको बता दें कि आप सही थंबनेल पर पढ़ रहे हैं और कौन-कौन कॉलेज में एडमिशन अभी सीट अवेलेबल हो और आप एडमिशन करा सक-, कर सकते हैं। ये वीडियो देखने से आगे बढ़ाने से पहले हम आपको बता दें कि अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोगों को यूनिवर्सिटी से जुड़ी सभी जानकारी आपको समय समय पर मिलता रहे। आइए आपको हम बताते हैं कि आप एडमिशन कैसे करा सकते हैं और इसकी क्या प्रोसेस है, ये ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन, सभी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगा। जैसे कि आपको यहाँ पर हम बता दें कि वैसे छात्र जिनका अभी तक स्नातक भाग वन में नामांकन नहीं हुआ है या वैसे छात्र जिनका नाम, नाम की किसी भी मेरिट लिस्ट में आया था परंतु किसी कारणवश उन्होंने अभी तक नामांकन नहीं लिया है, तो स्पॉट ऑनलाइन प्रक्रिया के तहत विश्वविद्यालय के अंतर्गत पोर्टल पर जाकर केवल एक ऑनर्स में अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि आप ध्यान दीजिएगा, आपको कोई भी सब्जेक्ट लेना होगा तो आप केवल एक ऑनर्स का ही ऑप्शन डालिएगा और अप्लाई करने करके एवं उसके साथ कम से कम छः महाविद्यालय का चयन कर स्पॉट ऑनलाइन के नामांकन प्रक्रिया में भाग ले सकते हैं। यानी कि आप केवल एक सब्जेक्ट डाल सकते हैं और छः महा छः कॉलेज डाल सकते हैं। और हम आपको बता दें कि यह ध्यान रहे कि छात्र उसी एक विषय का चयन करे जिसमें उसकी नामांकन की प्रबल संभावना हो, यानी कि आप पहले से उसको जांच कर लें कि अभी इस, इस कॉलेज में सीट अभी खाली है या नहीं। और साथ ही साथ ही साथ छात्रों को यह सलाह दी जाती है कि महाविद्यालय का चयन करते समय उस महाविद्यालय में उपलब्ध रिक्त सीटों की उस संख्या को भली-भांति जांच परख लें। नौ नौवां मेरिट लिस्ट का प्रकाशित नई मेरिट लिस्ट के आधार पर होगा और सारे छात्रों का आवेदन नया अथवा फ्रेशर माना जाएगा। उसके बाद विश्वविद्यालय किसी प्रकार का कोई मेरिट लिस्ट नहीं निकलेगी। यानी कि आपको हम बता दें कि ये नौवां लिस्ट सब लास्ट लिस्ट रहेगा और विद्यार्थी को एक बार पुनः सलाह दी जाती है कि एक विषय का ऑप्शन एवं कम से कम छः महाविद्यालयों का चयन में सावधानी बरतें ताकि उन्हें नामांकन से वंचित होना न पड़े। ऑप्शन चेंज कर, करने की प्रक्रिया दिनांक 13 अक्टूबर 2020 से 18 अक्टूबर 2020 तक चलेगी और एक ऑनलाइन स्पॉट मेरिट लिस्ट का प्रकाशन दिनांक यानी कि नौवां मेरिट लिस्ट का आपको स्पॉट का जो कि लिस्ट आएगा वो होगा आपको 19 अक्टूबर 2020 को। आठवीं मेरिट लिस्ट का प्रकाशन दिनांक तेरह आठ दस को होगा और आठवीं मेरिट लिस्ट का नामांकन दिनांक तेरह आठ दस से सोलह आठ सोलह दस दो हज़ार बीस तक होगा। और महाविद्यालय द्वारा नामांकन अपडेट करने की अंतिम तिथि सत्रह दस दो हज़ार बीस संध्या छः बजे तक निर्धारित की गई है। और नामांकन अपडेट नहीं होने की स्थिति में सारी जवाबदेही संबंधित प्रधानाचार्य की होगी। यानी कि हम आपको बता दें कि अगर आपका अभी तक लिस्ट में नाम नहीं आया है तो आप अपना सब्जेक्ट और कॉलेज दोनों चेंज कर लीजिए। और आप सब्जेक्ट चेंज करते समय अपना ध्यान रखिएगा कि आपका सबसे ज़्यादा कौन से सब्जेक्ट में आपका मार्क्स है। और हम हम आपको बता दें कि आपको ये भी चेक कर लीजिएगा कि कौन से कॉलेज में अभी कितने सीट खाली हैं। आइए हम आपको बता दें कि सीट आप कैसे चेक कर सकते हैं कि कौन से कॉलेज में अभी कौन सा सीट, कितना सीट खाली है। आइए आपको हम बताते हैं कि आप कैसे सीट देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर पहले डिग्री कॉलेज आपको जो भी सब्जेक्ट लेना होगा, सबसे पहले अपना सब्जेक्ट चूज ये देख लीजिएगा कि आपका कौन से सब्जेक्ट में सबसे अच्छा मार्क्स है और जो भी आपको लेना होगा वो पहले अपना चूज कीजिएगा। फिर आपको ऑनर्स सब्जेक्ट और कौन सा डिस्ट्रिक्ट में आपको एडमिशन लेना है, या भोजपुर में लेना होगा तो बक्स भोजपुर में, बक्सर में लेना होगा तो बक्सर में, और कैमूर में लेना होगा तो कैमूर में, और रोहतास में लेना होगा तो रोहतास में। तो यहाँ पर देख लीजिए कैमूर में हमको करना है तो कैमूर में मैंने देख क्लिक किया और कैमूर में देख रहा हूँ कि देख लीजिए इन इंग्लिश ऑनर्स में जीबी कॉलेज रामगढ़ में आपका नौ सीट था, लेकिन अभी सीट एक बचा है, तो आपको इसमें कराने से कोई फ़ायदा नहीं है। और M D R P D M college Bhabua में इसमें चौदह सीट था, अभी पाँच सीट है, इसमें चांस है कि आप इसमें करा सकते हैं। और इसी तरह आप अपना हर सब्जेक्ट का अलग अलग चेक कर सकते हैं कि आपको कौन सा सीट कॉलेज में कौन सा सीट अभी खाली है। और हम आपको वीडियो को अंत तक करने से पहले हमको आपको बता दें कि अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोगों को यूनिवर्सिटी से जानकारी समय समय पर मिलता रहे। धन्यवाद।